गल्वान घाटी में भात्य सेना की ओर से मिले मुतोर जवाब के बाद चीनी सेना ने एक बार फिर से पेंगॉंग जील इलाके में आतिक्रमन करने की नापाक कोशिश की हाला की सीमा पर मुस्तैद भात्य जवानू ने चीनी सेना को पीछे जाने पर मजबूर कर दिया लेकिन इससे चीन एक बार फिर बौखला गया है और वो भारत को युद्ध की गीदरभगी देने लगा है दरसर चीन सरकार के मुखपत्र Global Times ने अपने संपाधी के में लिखा है कि अगर भारत उसके साथ किसी तरह की प्रतिसपरधा में शामिल होना चाहता है तो चीन अतीच से ज्यादा उसकी सेना को नुकसान पहुँचाने में संपाधी के में आगे लिखा है इस बात पर ध्यान दिया जाना चाहिए कि भारत एक ताकतवर चीन का सामना कर रहा है पीपल्स रिबरेशन आमी के पास देश की एक-एक इंच जमीन की सुरक्षा करने के लिए पर्याप फोर्स है चीन के लोग भले ही भारत को संघर्ष के लिए उकसाना नहीं चाहते हैं लेकिन चीन के भूभाग पर अथिक्रमन की अनुमती कभी नहीं देंगे चीन की जनता अपनी सरकार के साथ मजबूती से खड़ी है संपादिके में भारत को धमकी देते हुए लिखा है अगर भारत किसी भी तरह की चुनौती देना चाहता है तो चीन के पास भारत के मुकाबले ज्यादा हतियार और शमता है अगर भारत सैन्य शमिता का प्रदर्शन करना चाहता है तो पियले भात्य सेना को 1962 से ज्यादा नुक्सान पहुचाने वाली है पेंगॉंग लेक में हुआ संगर्श दिखाता है कि भारत में गलवान घाची में कोई सबक नहीं लिया वो अब भी चीन को उकसाना चाहता है वहीं भारत को अमेरिके समर्थन पर संपादिकें में लिखा गया है कि भारत को अमेरिका के समर्थन को लेकर किसी भी तरह का भ्रहम पालने की ज़रूरत नहीं है आपको पता दें कि चीनी सेना ने 39 अगस की रात लदाख में घुसपैट की कोशिश की थी लेकिन भारत ये जमानों ने उन्हें उखदेर दिया लदाख में दोनों देशों के बीच ताजा जड़ब पेंगॉंग जील के दक्षिनी किनारे पस्ते तेक चोटी को लेकर हुई चीनी मीडिया में इसे लेकर तीखी प्रतिक्रिया देखने को मिल रही है और वो भारत को धंगाने पर उतारू हो गया है बिर्णूरत